हेलो एवरीवन, मैं आप सभी का ग्रेडअप के शानदार प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूँ। आप देख रहे हैं जुलाई मंथ की important questions, only important questions, और हम इस सीरीज़ को बस कंप्लीट करने के करीब हैं और ही कुछ दिनों में आपकी कंप्लीट सीरीज़ आपको देखने को मिलेगी। याद रखिएगा, हम इस सीरीज़ को कंप्लीट कर चुके होंगे। मैं आप सभी का ग्रेडअप के शानदार प्लेटफॉर्म। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। जुलाई के इंपॉर्टेंट, ओनली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को एक्सेस करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस लिंक को मैक्सिमम अपने दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा, जहां पे भी आप कर सकते हैं वहां पे शेयर करें, so that I could get to know कि सब चीज़ें आपकी प्रॉपर चल रही हैं। चलेगा, सो स्टार्ट द सेशन। सबसे पहले बताना चाहूँगा कि जो बच्चे अभी नए हैं वो ग्रेडअप के प्लेटफॉर्म पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। मेरा यहाँ पे आप नाम देख सकते हैं, यहाँ पे आप नाम को सर्च करके you can follow me on the particular Gradeup platform, जिससे आपको क्लासेस के नोटिफिकेशन टाइमली एक्सेस हो सके। याद रखिएगा, सैटरडे टू वेंसडे आपकी क्लास चलनी है। अभी आपके पास पर वीक अगर देखा जाए तो लगभग फिफ्टीन, फिफ्टीन क्लास आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप इन क्लासेस में जरूर आइएगा। You will get a lot of things there. बहुत सारी चीजें आपको आपके जीएस और current affairs को आपके इंप्रूव करने की कोशिश करेंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। भाई सब लोग तैयार हैं तो जल्दी से आइए और चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन आपका है, सब लोग ध्यान से समझेंगे। भारत में India the income tax day आपका हर साल कब मनाया जाता है? भारत में आयकर दिवस हर साल कब मनाया जाता है? क्वेश्चन आपके सामने ये है। काफी अच्छा क्वेश्चन आप लोगों के लिए कि आयकर आप सबको पता है, जो आयकर होता है ये एक तरीके का डायरेक्ट टैक्स होता है, प्रत्यक्ष कर होता है। क्योंकि इनकम टैक्स एक तरीके का डायरेक्ट टैक्स है और इसकी पहचान कैसे करते हैं आपको मैंने बता रखी है क्लासेस में। प्रत्यक्ष कर है आयकर, क्योंकि आप पे, आपकी इनकम पे लग रहा है, इसका इंसिडेंस आप पे है, इंपैक्ट भी आप पे पड़ रहा है, इसलिए डायरेक्ट टैक्स कहलाता है, प्रत्यक्ष कर कहलाता है, जिसको आयकर दिवस के नाम से भी जानते हैं। तो याद रखिएगा, central board of direct tax CBDT, यानी कि आपके भारत में जो डायरेक्ट टैक्स की सेंट्रल बॉडी है, जिसको central board of direct tax बोलते हैं, तो इसने ऑब्जर्व किया है इनकम टैक्स डे 24 जुलाई को। 24 जुलाई को यह मनाया जाता है, याद रखिएगा। और वर्तमान में ये एक सौ इकसठवां इनकम टैक्स डे मनाया जा रहा है। कौन सा? एक सौ इकसठवां, 161। समझ में आ रही है बात? यानी कि इसका तात्पर्य क्या है? तो पहला जो आपका बनाया गया था, यानी कि हुआ क्यों, क्या कारण है एक सौ इकसठवां मनाया जा रहा है इसके पीछे? इसके पीछे एक हिस्टोरिकल कारण है। क्या है? भारत में जो आयकर दिवस है वो 24 जुलाई को मनाए जाने का कारण क्या है कि पहली बार एक व्यक्ति हुए थे आपके जेम्स विल्सन, जिन्होंने बजट को भी पेश किया था भारत के। इन जेम्स विल्सन के द्वारा 24 जुलाई 1880 में, 1880 होगा, हाँ जी, 1880 में पहली बार क्या किया गया था? पहली बार इन्होंने इंट्रोड्यूस किया था इनकम टैक्स को। तो फर्स्ट टाइम आयकर को इंट्रोड्यूस करने वाले व्यक्ति कौन थे? जेम्स विल्सन साहब। 161, यहां पे अगर हम बात करेंगे, एक सौ इकसठवां दिवस आपको आयकर दिवस का देखने को मिलेगा। इट्स अपने आप में बहुत ही अच्छा क्वेश्चन।
अब याद रखिएगा सीबीडीटी की अगर मैं आपसे बात करता हूं central board of direct tax की, तो आप सबको पता होगा इसको स्टैब्लिश किया गया था 1924 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको देखने को मिलेगा न्यू दिल्ली में। और एक बात ध्यान रखिएगा, इसके जो चेयरमैन हैं उनका नाम है आप लोगों का जगन्नाथ मोहपात्रा। सब लोग जानते हैं भाई जेबी मोहपात्रा इनका नाम है, ये बात ध्यान रखिएगा। सीबीडीटी के आपके जो चेयरमैन है वर्तमान में। कोई दिक्कत किसी बच्चों को, मैं उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई होगी। 24 जुलाई को एक और दिन मनाया जाता है आपके भारत में, इसको भी नोट कर लीजिएगा, नेशनल थर्मल इंजीनियर डे। क्या बोला? नेशनल थर्मल इंजीनियर डे भी आपका मनाया जाता है 24 जुलाई को, ये बात याद रखें। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस वीडियो को देखो, जब भी आप आया करें क्लास में तो अपनी जो पुष्टि है कि आप एक्टिव हैं, वीडियो को एटलीस्ट लाइक करके अपनी पुष्टि कर दिया करें कि सर हमने वीडियो लाइक कर दी है और हमें चीज़ें समझ आ रही हैं। हमें पता लगता रहेगा कि कितने बच्चे एक्टिव हैं, कितने बच्चे अपनी एक्टिवनेस यहाँ पे शो कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने क्या है, नेशनल पेरेंट्स डे आपका हर साल कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय माता पिता दिवस आपका कब मनाया जाता है? आंसर करें और अपने दोस्तों के पास भी इस वीडियो को रिकमेंड करें, पहुंचाएं जहां भी पहुंचा सकते हैं। इस और ड्यूटी क्या आप वीडियो को पहुंचाने की कोशिश करेंगे। जी बताइए, राष्ट्रीय माता पिता दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय माता पिता दिवस मनाया जाता है जुलाई के चौथे रविवार को। जो आपका फोर्थ संडे होता है जुलाई का, उसमें आपका राष्ट्रीय माता पिता दिवस मनाया जाता है, ये बात ध्यान रखेंगे। अगर मैं आपसे कहूं ग्लोबल पेरेंट्स डे कब मनाया जाता है तो आंसर करें। सब लोग बताइए ग्लोबल, ग्लोबल पेरेंट्स डे कब मनाते हैं, ये भी आंसर करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। जी बताइए, ग्लोबल पेरेंट्स डे आपका कब मनाया जाता है, आंसर करें। सब बताइएगा, मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका हूं ये चीज। जी कुछ बच्चे आंसर कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, बताइए, सब लोग आंसर करिएगा। आपका ग्लोबल पेरेंट्स डे कब मनाया जाता है? कुछ बच्चों के आंसर नहीं आए हैं, कॉपी पे नोट करो अगर नहीं पता है तो। ग्लोबल पेरेंट्स डे और बताएंगे मेरे को कब मनाया जाता है, ठीक है। और याद रखिएगा वर्ल्ड मिल्क डे से इसको एसोसिएट करने की कोशिश करेंगे तो आपको चीजें समझ आ जाएंगी, ठीक है। वर्ल्ड मिल्क डे से एसोसिएट करने की कोशिश करें, ये बात ध्यान रखें। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, वीडियो को जरूर लाइक करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप सब लोग आंसर करेंगे इस चीज क्वेश्चन का। क्वेश्चन आपके सामने ये है, who among the following has been named AIFF Women's Footballer of the Year 2020-21? निम्नलिखित में से किसे, यहां पे AIFF का मतलब क्या होता है? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन। क्या मतलब है इसका? ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन वर्ष की महिला फुटबॉलर 2020-21 के लिए किसे नामित किया गया है? Who among the following has been named AIFF Women's Footballer of the Year 2020-21? Answer करें भैया, कौन है ये लेडी?
जल्दी से बताइएगा और वीडियो को लाइक भी करते रहें साथ साथ। जी भैया बताइए क्या आंसर होगा। याद रखिएगा इंडियन वुमेन फुटबॉलर टीम की अगर मैं आपसे बात करूँ तो हमारी जो फुटबॉल टीम है, ठीक है, नेशनल वुमेन फुटबॉल टीम है, उसमें आपको याद रखना है नंगोम बाला देवी का नाम याद रखना है। किसका? नंगोम बाला देवी एआईएफएफ की तरफ से इनको नामित किया गया है women's footballer of the year का खिताब 2020-21 के लिए। मैं उम्मीद करूँगा आपको जो man footballer of the year है, पुरुष वर्ग में जो फुटबॉलर ऑफ the year 2020-21 इसको नवाजा गया है, वो भी मैं ऑलरेडी आपको कवर करवा चुका हूं, उसको भी आप एक बार एक्सेस कर लीजिएगा, it will impact you, आपको काफी फायदा करेगा। लास्ट क्लास में ही आपको करवाया था, मैं उम्मीद करता हूं उनको सब जानते ही होंगे। Who among the following has won India's first medal at Tokyo Olympics? दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमेशा ओलंपिक्स में, दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। क्या? पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ये होता है कि जो भारत का पहला मेडल कौन लेके आया टोक्यो ओलंपिक्स में, दूसरा होता है ओलंपिक्स का पहला मेडल किसको मिला। दोनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए पहले शुरुआत करते हैं आपके इस वाले क्वेश्चन के साथ। तो याद रखिएगा आपने फोटो देख ही लिया होगा, तो इंडिया की जो पहली मेडल टोक्यो ओलंपिक्स इनको मिला है, भारत का पहला पदक जीता है टोक्यो ओलंपिक का, इनका नाम है मीराबाई चानू। क्या नाम है भैया? मीराबाई चानू का नाम आप सब लोग जानते ही हैं। इन्होंने हिस्ट्री बनाई और भारत का पहला मेडल टोक्यो ओलंपिक में जीता। यहाँ पे सबसे पहली बात याद रखिएगा, इन्होंने यहाँ पे याद रखिएगा कौन सा मेडल जीता है, सिल्वर मेडल यहाँ पे जीता है। सिल्वर मेडल जीता है किसमें? महिला की उनचास किलोग्राम की वेट लिफ्टिंग में। किसमें जीता है? आपने देखा होगा वीडियो उनका, टोक्यो ओलंपिक्स में सिल्वर जीता है। वुमेन्स की उनचास किलोग्राम की वेट लिफ्टिंग में इनके द्वारा ये जीता गया। और ये चानू जो हैं, जो अगर हम बात करें मीराबाई चानू की, <clears throat> तो ये दूसरी भारतीय महिला वेट लिफ्टर बन गई हैं आफ्टर कर्णम मलेश्वरी के बाद। ठीक है, आपकी कर्णम मलेश्वरी हुई हैं, आप सब लोग जानते होंगे उनको, कर्णम मलेश्वरी। इनके बाद ये दूसरी महिला हैं भारतीय की तरफ से जिन्हें नवाजा गया है इस अवार्ड से, ये बात ध्यान रखिएगा। <clears throat> ठीक है, अगले क्वेश्चन में मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। अब जैसे कि मैंने आपसे कहा था दो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन क्या है भैया आपका? पहला क्वेश्चन कि भारत में पहला अवार्ड कौन लेके आया। अब दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है कि पूरे जो ओलंपिक्स हुए हैं टोक्यो ओलंपिक्स, तो यहाँ पे एक नाम लिखा हुआ है यांग कियान। ऑलरेडी नाम आपको मेंशन है, फोटो आपके पास है। यांग कियान ने पहला गोल्ड मेडल जीता है टोक्यो ओलंपिक्स का 10 मीटर एयर राइफल में। 10 मीटर एयर राइफल का मतलब आप जानते हैं यानी कि इनका संबंध शूटिंग से है, निशानेबाजी से इनका संबंध है। तो कौन से देश से संबंध है आपकी यांग कियान का? आंसर करें। यांग कियान कौन से देश से संबंध रखती हैं? आंसर करें। बहुत अच्छा क्वेश्चन आप सब लोगों के लिए और आसान क्वेश्चन है कि यांग कियान का संबंध किस देश से है, आंसर करें। जी याद रखिएगा, अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करता हूँ यांग कियान की, तो यांग कियान आपकी चाइना से बिलोंग करती हैं, दिख भी रहा होगा आप लोगों को।
और कैपिटल की बात करता हूं तो वियतनाम की हनोई, थाईलैंड की आपकी बैंकॉक, चाइना की बीजिंग और जापान की टोक्यो आपकी राजधानी है। ये बात ध्यान रखिएगा। यांग कियान का नाम प्लीज याद रखें, शूटिंग से इनका संबंध है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, भारतीय नौसेना ने बंगाल की खाड़ी में, यहां अगर हम बात करेंगे इस पोर्शन की, बंगाल की खाड़ी की बात करेंगे तो बंगाल की खाड़ी में किस देश की नौसेना के साथ दो दिवसीय द्विपक्षीय मार्ग अभ्यास पासेक्स आयोजित किया है? पासेक्स एक्सरसाइज आपने सुनी होंगी और ये अपने आप में किस देश के साथ भारत ने करी है, तो ये बाइलेटरल एक्सरसाइज होती है, दो देशों के बीच में होने वाली मैरीटाइम एक्सरसाइज। बेटा मैरीटाइम का मतलब क्या होता है? समुद्री अभ्यास की यहाँ पे बात करेंगे भारतीय नौसेना के बीच में, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे इन दोनों देशों ने एक बात की है, कौन सा दूसरे देश की बात कर रहा हूं तो याद रखिएगा भारत और यूके, ब्रिटेन की बात कर रहा हूं। इन दोनों देशों ने मैरीटाइम के जो क्षेत्र है, समुद्री क्षेत्र है, मैरीटाइम डोमेन है, उसमें साथ आने की बात करी है, एक दूसरे के साथ कोऑपरेट करने की बात करी है, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि what is the राजधानी ऑफ जर्मनी, तो आप कहेंगे सर बर्लिन। यूनाइटेड स्टेट की राजधानी क्या है आप लोगों को पता होगा, वॉशिंगटन डीसी। जापान की क्या है टोक्यो, और यूके की सबको पता ही है, कोई बात है ही नहीं। अगला क्वेश्चन आप लोगों का क्या है, very very important question, Rudreshwar temple also known as यहाँ पे रामप्पा टेम्पल, रामप्पा, ठीक है, यहाँ पे अगर मप्पा बोल दो, रामप्पा बोल दो, रामप्पा टेम्पल की बात करता हूँ, रामप्पा मंदिर जिसको आप रुद्रेश्वर मंदिर के नाम से भी जानते हैं, भारत के कौन से राज्य में आपको देखने को मिलेगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट डेटा आपको देना चाहूंगा, लगभग 880 साल पुराना मंदिर है ये, 880 साल पुराना मंदिर है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको पता होगा, ये यूनेस्को का, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आपको देखने को मिलेगा। किसमें? यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आपको देखने को मिलेगा। यूनेस्को का जो विश्व धरोहर स्तर का जो टैग मिला है उसमें शामिल किया गया है। 880 साल पुराना मंदिर है। <clears throat> तो बताइए भैया क्या नाम है इसका? तो याद रखिएगा इसका नाम है, आप ये कहां पे देखने को मिलेगा आपको? तेलंगाना में देखने को मिलेगा, ठीक है। थोड़ी सी स्टोरी बताना चाहूं तो सुन लीजिएगा एक मिनट के लिए स्टोरी। आपका जो ये रुद्रेश्वर मंदिर हुआ करता था, इसको 1213 एडी के आसपास आपका ये बनाया गया था, ठीक है। जो आपका एक साम्राज्य चल रहा था काकतीय, काकतीय साम्राज्य चल रहा था, काकतीय एम्पायर में इसको बनाया गया था, ठीक है। और एक काकतीय राजा हुआ करते थे, आप सबको पता होगा, गणपति देव, ठीक है। काकतीय राजा गणपति देव के एक सेनापति हुआ करते थे, उनका नाम क्या था?
रेचरला रुद्र की बात करेंगे, ठीक है। तो उन्हीं के नाम से ये बना। मैं दोबारा लिख देता हूँ यहाँ पे जिससे आपको कोई डाउट ना हो। ये देखिएगा, रेचारला रुद्र की बात, रुद्र की बात करूंगा, ठीक है। तो रेचारला रुद्र के द्वारा यहाँ पे किया गया था। और ये भग, ये जो मंदिर आप देख रहे हैं ये आपका भगवान शिव को समर्पित है। किसको? भगवान शिव को समर्पित है, ये बात ध्यान रखिएगा। और वर्तमान में अगर मैं आपसे बात करूं तो आपको पता होगा यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की अगर आपसे बात की जाए तो इसको स्टैब्लिश किया गया था 1972 में। <clears throat> लीगल प्रोडक्शन प्रोवाइड करना, जो पुरातत्व स्थान है, जो प्राचीनतम स्थान है, जो संस्कृति के हिसाब से, विरासतों के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको लीगल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, उनको एक ट्रेडमार्क देना, उनको एक पहचान देना, ये यूनेस्को का हेरिटेज साइट का काम है। 1972 में इसका कॉन्सेप्ट लाया गया था। और अभी मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं उम्मीद करता हूं कि 40 आपकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट आपको आपके इंडिया में देखने को मिलेंगी और इंडिया में सिक्स्थ लार्जेस्ट आपको साइट्स देखने को मिलती है, यानी कि सबसे ज्यादा जो यूनेस्को हेरिटेज साइट है वो छठवें नंबर पे हमारे भारत में आपको देखने को मिलेंगी। बात आपको समझ में आ रही नहीं समझ में आ रही? तो काफी इंपॉर्टेंट होता है यूनेस्को साइट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है काफी। और भारत ने तो ऑब्वियस बात है यूनेस्को का जब कन्वेंशन हुआ था तो इसको थोड़ा लेट स्टार्ट किया था, ये लगभग स्टार्ट किया था 14 नवंबर 1977 के आसपास स्टार्ट किया था, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। और सबसे पहली साइट्स आपको अगर देखने को मिले तो अजंता केव आप जानते हैं, एलोरा केव जानते हैं, आगरा फोर्ट और ताजमहल, ये 1983 में शामिल कर दिए गए थे। आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन है जो आपको समझना है। और अभी आपको मैं इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और बताने की कोशिश करूंगा। अभी आपको पता होगा ये लेटेस्ट साइट है गुजरात की, उसको आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है, तो आप सब लोग जानते ही हैं, that is Dholavira, ठीक है। धोलावीरा आपकी गुजरात में पड़ती है, जिसको शामिल किया गया है आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में। ये बात भी ध्यान रखिएगा, it's very very important question guys जो आपको जानना है। अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? कर्नाटक के मुख्यमंत्री के पद से किसने इस्तीफा दिया है? आंसर करें। कर्नाटक के मुख्यमंत्री पद से किसने इस्तीफा दिया, इनका नाम क्या है? सब लोग आंसर करिएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन गाइस जी, याद रखिए कर्नाटक के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया है आपके माननीय श्री बी एस येदियुरप्पा साहब ने, ठीक है। बी एस येदियुरप्पा साहब ने आपका इस्तीफा दे दिया है कर्नाटक के मुख्यमंत्री से। कर्नाटक के मुख्यमंत्री रहा करते थे, आपको पता होगा, इन्होंने अपना इस्तीफा सौंप दिया, रिजाइन कर दिया है। अभी रिसेंटली न्यूज है, आप सबको पता होगा, दो साल इन्होंने अपने ऑफिस में पूरे किए और आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी बात है। यहाँ पे असेंबली में रो भी पड़े थे जब रिजाइन दे रहे थे। तो वर्तमान में जो आपके कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं, इनका नाम है बसवराज, सब लोग याद रखिएगा, क्या नाम है? बसवराज। और यहाँ पे बोमई, क्या नाम है? बोमई के तरीके से याद रख लेगा। अगर आपको याद ना हो तो बॉम्ब याद रख लो, बॉम्ब, ठीक है।
बॉम्बे। तो याद रखिएगा, बम्बई से याद रख लो, बम्बई से, बम्बई से भी याद रख सकते हो, बम्बई से याद रख सकते हो आसानी से, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा बसवराज बोम्मई ये आपका नाम है, Basavaraj Bommai, please note down very carefully. Basavaraj Bommai आपके कौन है? कर्नाटक के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं और कर्नाटक के राज्यपाल भी आपके चेंज हो गए हैं, काफी इंपॉर्टेंट नाम है, आप सबको पता होगा। <clears throat> Thawar Chand Gehlot, Thawar Chand Gehlot आपके कहाँ के राज्यपाल हैं? ये आपके राज्यपाल हैं आपके कर्नाटक के, ठीक है। एक और बात ध्यान रखिएगा, अगर मैं आपसे एन रंगास्वामी की बात करूंगा तो आपको पता होगा पुडुचेरी के ये मुख्यमंत्री हैं, पुडुचेरी के नए मुख्यमंत्री हैं एन रंगास्वामी। इसके बाद यहाँ पे मुथुवेल करुणानिधि स्टालिन की बात करूंगा, एम के स्टालिन की बात करूंगा तो कोई बच्चा बताएगा एम के स्टालिन के पास क्या पद है वर्तमान में? एनीवे तो बताने की कोशिश करें कि एम के स्टालिन वर्तमान में कौन है, तो आप सबको पता होगा एम के स्टालिन तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पद को सुशोभित कर रहे हैं, एम के स्टालिन, राइट। इसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा सर्वानंदा सोनोवाल। कौन है आपके? सर्वानंदा सोनोवाल की बात करूंगा तो आपको पता है उनको मंत्रालय दिया गया है, पहले असम के मुख्यमंत्री हुआ करते थे, वर्तमान में ये पोर्ट, पोर्ट्स, शिपिंग, शिपिंग और वाटरवेज, जलमार्ग, ठीक है, पोर्ट बंदरगाह, शिपिंग जहाज और वाटरवेज आपके जलमार्ग, इसके मंत्री हैं आपके कौन? सर्बानंदा सोनोवाल के कैबिनेट मंत्री हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। और जिन बच्चों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, लाइक करते रहें, चीजों को शेयर करते रहें, जहां पे भी आप शेयर कर सकते हैं, try to share it maximum, ठीक है। बात समझ में आ गई आप लोगों को? तो एम के स्टालिन के बारे में पता लग गया, तमिलनाडु के आपके चीफ मिनिस्टर। और सर्बानंदा सोनोवाल की बात करूंगा तो आप लोग क्या देखिएगा, पोर्ट शिपिंग वाटरवेज का मंत्रालय इनके पास आपको देखने को मिलेगा। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो जल्दी से बस एक बार हम लास्ट में रिवीजन कर लेते हैं क्लास का, और आपसे कहना चाहूंगा कि साढ़े सात बजे आपकी क्लास चल रही है और इस क्लास से नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिल रहे हैं। सारी क्लासेस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोई भी सेशंस नहीं छोड़ेंगे अगर आपको पेपर में हंड्रेड परसेंट स्कोर करना है। आपको कहां से कुछ ना कुछ नहीं तो बहुत सारा आपको पेपर में फंसता हुआ मिलेगा, ऑलमोस्ट सारा आपका कवर हो जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। जल्दी से स्टार्ट करते हैं सेशन को और आंसर करेंगे सारे बच्चे हमारे, बहुत शानदार बच्चे क्लास के, और सब अच्छे तरीके से आंसर करें, चलेगा। रेडी हैं सब लोग? आंसर करें जल्दी से प्लीज।
चलेगा। Thank you so much and may God bless you all. मुलाकात करते हैं शाम को फिर सब लोग, ठीक है। अच्छे तरीके से रिवाइज करें, पढ़ते रहें और सारी पीडीएफ आपकी आ, हमने डाल दी है। लगभग सारी इस यूट्यूब सेशन की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी। ग्रेड अप पीसीएस का चैनल आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। इसी उम्मीद के साथ thank you so much and may God bless you all. Thank you so much guys.